हेलो फ्रेंड्स, एक नई इंफॉर्मेटिव जानकारी युक्त यूट्यूब वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूँ बहुत ही खास वीडियो, और वैसे तो दोस्तों हमारे हर वीडियो खास ही होती है, ये भी एक खास वीडियो में से है और ये बेस्ड है आधार कार्ड के संबंध। तो दोस्तों, हम जानते हैं कि आधार कार्ड में एक पीवीसी कार्ड होता है, जो कि पीवीसी कार्ड का मतलब क्या होता है? पीवीसी कार्ड का मतलब होता है जो प्लास्टिक कोटेड एक आधार कार्ड आती है, जो बाई पोस्ट वो कार्ड जो बहुत जन के पास होता है। हमारे भी, हम देखते हैं तो हमें भी इच्छा होती है कि हमारे पास भी वैसा कार्ड हो। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे देख सकते हैं, जैसे कि पैन कार्ड होता है, पैन कार्ड प्लास्टिक कोटेड होता है ना, बस उसी तरह एक पीवीसी कार्ड होता है आधार कार्ड का, जो कि आप चाहें तो ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और आप भी वो पा सकते हैं स्पीड पोस्ट के माध्यम से, वो आपके घर तक आ जाएगी यदि आप ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो। तो आज की वीडियो में हम वही प्रोसेस सीखेंगे। यदि हमें पीवीसी कार्ड अपने घर पर मंगवानी है और तो हम कैसे उसको ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे उससे पहले, उस प्रोसेस को जानने से पहले, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है, तो ऐसे ही जानकारी युक्त वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर Subscribe कर लें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो आइए दोस्तों, हम लोग प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं। किसी भी सर्च इंजन में हम नॉर्मली क्या करेंगे, ऑफिशियल वेबसाइट, जो आधार कार्ड का ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर आ जाएंगे और सर्च करेंगे UIDA, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट आ गया है। अब रख के सर्च करेंगे तो ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी लाइक this, इस तरीके का। तो अब आप यहाँ से क्या करेंगे, वीडियो स्किप मत करिएगा दोस्तों, पूरा शुरू से लेके अंत तक देखिएगा, समझ पाइएगा और आप भी पीवीसी कार्ड के लिए अप्लाई कर पाइएगा। यही है देखिए पीवीसी कार्ड। तो क्या करेंगे हम लोग, यहाँ के बाद हमारा ऑफिशियल वेबसाइट आ गया। आने के बाद लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से डायरेक्टली कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, ऐसा इंटरफेस जब आएगा तो हम पहला माई आधार, माई आधार पे जाएंगे तो वहाँ पे हमें बहुत सारे इन्फॉर्मेशन मिलेंगे गेट आधार में। तो यहाँ पे हम आएंगे, देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा है last second number order Aadhaar PVC card. इस पर हम क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही ऐसा एक न्यू टैब में विंडो आ जाएगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए हम आप हमारे पास आधार नंबर है, आधार नंबर दे सकते हैं, वर्चुअल आईडी है वो भी दे सकते हैं, ए I D है तो वो भी दे सकते हैं। तो हमारे पास आधार नंबर है, हम यहाँ पे आधार नंबर पुट करते हैं, ठीक है। और उसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, कैप्चा कोड सही सही पुट करेंगे। उसके बाद सेंड ओटीपी पर यदि आपके पास यहाँ पे एक और ऑप्शन है, यदि आपके पास आपके मोबाइल नंबर पर आपके आधार कार्ड में यदि मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है तो भी आप यहाँ पे देखिए इस पर टिक करेंगे, my mobile number is not registered, तो आपके पास इसके टिक करते ही आपको एक ऑप्शन दे देगा। ये देखिए जो मोबाइल नंबर आपके पास है उस नंबर पे आप आपका ओटीपी जाएगा, लेकिन हमारा तो रजिस्टर्ड है तो हम इस पर टिक नहीं करेंगे, इस पर अनचेक करके हम सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। तो हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगी। आ गई, उस ओटीपी को हम क्या करेंगे, यहाँ पुट करेंगे। उस ओटीपी को यहाँ पुट करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन है, ये दोस्तों स्पीड पोस्ट के माध्यम से आपके पास आएगी। टर्म एंड कंडीशन आप चाहे तो पढ़ सकते हैं यहाँ से। यहाँ पे नोट्स सारे हैं, नोट में सारे टर्म एंड कंडीशंस जो हैं वो दिए गए हैं। उसके बाद टर्म एंड कंडीशन पढ़ने में इसको चेक कर देंगे। चेक करने के बाद हम क्या करेंगे, सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक करने के बाद हमारी पूरी डिटेल्स यहाँ पे आ गई। ठीक है दोस्तों, ये हमारी डिटेल्स है, देख रहे हैं ये आ गए। अब हम क्या करेंगे, मेक पेमेंट पे, क्योंकि फिफ्टी रुपीज़ हमें पेमेंट करना है, तो हम क्या करेंगे, मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे। मेक पेमेंट पर क्लिक करने के बाद तो हमें यहाँ से पेमेंट का ऑप्शन मांगेगा। हमने से यहाँ पर पेमेंट का ऑप्शन मांगेगा, तो इसके जो चार्जेस होते हैं वो फिफ्टी रुपीज़ होते हैं। फिफ्टी रुपीज़ आप net banking, UPI, card, debit card के माध्यम से भी कर सकते हैं। कार्ड नंबर देंगे, एक्सपायर डेट, सीवीवी नंबर और करने के बाद प्रोसीड कर दीजिएगा, तो आपका पीवीसी कार्ड जो है वो अप्लाई हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये थी full process PVC card apply करने का पूरा का पूरा प्रोसेस। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो कैसा रहा हमें कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। और हाँ दोस्तों, ये कार्ड नंबर आप अपने कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं। डेबिट कार्ड मैंने बहुत सारे ऑप्शन दिखाए, यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए भी थे, तो आप उसी माध्यम से पेमेंट करेंगे। प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो नॉर्मली जो पेमेंट होता है आपके मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी आएगा, उस ओ टी पी को पुट करिएगा तो आपका पेमेंट हो जाएगा और आपका पीवीसी कार्ड ऑर्डर भी हो जाएगा। ठीक है, तो वो बाई स्पीड पोस्ट के माध्यम से आपके घर तक आ जाएगी, जो एड्रेस आपके आधार कार्ड पर मेंशन रहेगा। ठीक है दोस्तों, तो ये थी पूरी प्रक्रिया, ये थी पूरी जानकारी और ये थी पूरी प्रोसेस। दोस्तों कमेंट सेक्शन में लिखना नहीं भूलिएगा कि वीडियो कैसा रहा। और हाँ, अभी तक यदि हम आप हमारे चैनल को Subscribe नहीं किए हैं तो चैनल को Subscribe कर दें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि हमारी वीडियोस से आप क्या कुछ सीखते हैं। ठीक है दोस्तों, तो फिर मिलेंगे अगले ही जानकारी युक्त वीडियो में। तब तक के लिए thank you, thank you very much.